दुनिया में कहीं भी शराबबंदी लागू नहीं हुआ। अमेरिका जैसे देश में वो पुलिस का काम जो है दूसरे नंबर पर चला गया है, प्राथमिकता हो गई है शराब को पकड़ो। बिहार में नौजवानों के बीच में ड्रग जो है वो बहुत पॉपुलर हुआ है। लोग सुलेशन पी रहे हैं। लोग का माने हमने कभी अखबारों में पढ़ा कि ये जो है व्हाइटनर लोग पी रहे हैं। युवा पीढ़ी जो है आजकल ड्रग पी रहा है, पूरे गांव देहात में कहीं भी पता कर लीजिए। इसलिए Nitish Kumar की यह नीति जो है गरीब, दलित, पिछड़ा विरोधी नीति है। इसके बारे में निश्चित रूप से उनको पुनर्विचार करना चाहिए।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार में शराबबंदी कानून वर्ष 2016 से ही लागू है और इसे काफी कड़े तरीके से लागू कराने के लिए सरकार हर प्रयास कर रही है। लेकिन बीते दिनों गोपालगंज और बेतिया में जो घटना हुई, जहरीली शराब के कारण लगभग 40 लोगों की मौत हो गई, जिसका जिम्मेदार अब विपक्षी खेमा सरकार के माथे पर फोड़ रहा है और कह रहा है कि न्याय कब तक मिलेगा लोगों को। और बिहार में जो शराबबंदी कानून लागू है 5 सालों से, अब बीजेपी भी कह रही है कि समीक्षा करनी चाहिए Nitish Kumar को, इस पर रिव्यू करना चाहिए। इस वक्त RJD के वरिष्ठ नेता और राष्ट्रीय उपाध्यक्ष shivanand tiwary जी हमारे साथ हैं। जब शराबबंदी कानून आया था उस वक्त आप लोग भी अलायंस पार्टनर थे, महागठबंधन की बिहार में सरकार थी। अब आप लोग कह रहे हैं कि फेल है कानून।
नहीं, नहीं, हम ही लोग नहीं कह रहे हैं, महागठबंधन के रूप में, घटक के रूप में हम लोगों ने भी समर्थन किया था, तो हम ही कहाँ कह रहे हैं कि फेल है। अब बिहार प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष कह रहे हैं पुलिस की संलिप्तता है। औरंगाबाद के सांसद जो है भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने धरना दे दिया थाना पर और कह रहे हैं कि फार्स है, कोई यहाँ ये नहीं है। तो हमारा ये कहना है कि भाई जो अभी तक का अनुभव है उस अनुभव के आलोक में आपको इसके बारे में विचार करना चाहिए। और हम ही लोग नहीं कह रहे हैं, सब लोग ये कह रहे हैं। अब Nitish Kumar जी जिद धरे पकड़े हुए हैं। अब देखिए पूरा आप देखिएगा कि जब से 2016 में ये शराबबंदी का कानून बढ़ा, इसी साल फरवरी महीने में ये Nitish Kumar जी ने अपने बयान दिया कि लगभग साढ़े तीन लाख लोग जेल भेजे गए, ढाई लाख जो है केस हुआ। उसके बाद भी देखिए इस तरह की घटनाएं हो रही हैं। अब सवाल उठता है कि शराब का कंजम्पशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग हमने रिपोर्ट पढ़ा, नेशनल फैमिली हेल्थ माने सर्वे, सर्वे ये का सर्वे का, ये जिस ढंग से नेशनल सैंपल सर्वे है विश्वसनीय, उसी ढंग से ये भी नेशनल माने फैमिली हेल्थ सर्वे जो है माना जाता है। इसका ये कहना है कि बिहार ड्राई स्टेट है ना, बिहार में शराब बंद है, लेकिन महाराष्ट्र में शराब बंद नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र से ज़्यादा बिहार में लोग शराब पीते हैं। और ये 2020 का सर्वे है।
मैंने 2016 में शराबबंदी लागू हुई, उसके चार बरस बाद ये स्थिति है कि महाराष्ट्र से ज़्यादा यहाँ के लोग शराब पीते हैं, हैं?
कंजम्पशन यहाँ पर ज़्यादा है, कंजम्पशन यहाँ पर ज़्यादा है।
कंजम्पशन ज़्यादा है। तो आपका शराबबंदी का क्या मतलब है? आप देखिएगा कि राष्ट्रीय औसत जो है शराब पीने वालों का, ऐसा नहीं है कि सब लोग शराब पीते हैं। राष्ट्रीय औसत जो है आपको पंद्रह परसेंट है, पंद्रह परसेंट लोग जो है देश की आबादी का शराब पीते हैं। उसमें जो चार पांच राज्य अग्रणी है जहां सबसे ज्यादा खपत है शराब का, गोवा सहित महाराष्ट्र, गोवा है, ये तमिलनाडु वगैरह है, ये सब मिला करके उसमें बिहार नहीं आता है। जहां ज्यादा खपत है उसमें बिहार नहीं आता है। तो इन्होंने क्यों बंद किया? बंद करने के पीछे एक कारण है, हम चाहेंगे कि उसको भी स्पष्ट कर दें। इसलिए कि हम जो है इनकी सरकार बनने के पहले हम ही आबकारी मंत्री थे राबड़ी देवी की सरकार में। उस समय हमारे यहाँ जो रेवेन्यू आता था एक्साइज से, वो तीन साढ़े तीन करोड़ रुपया आता था, बस साल का यही आता था। Nitish Kumar की सरकार बनी 2005 में, रेवेन्यू बढ़ाने के लिए इन्होंने अलग अलग माने मद में टैक्स बढ़ाना शुरू किया और एक्साइज डिपार्टमेंट जहां पहले ब्लॉक हेडक्वार्टर तक देसी शराब बिकता था, इन्होंने एक एक पंचायत में ठेका देना शुरू किया। और ठेका देने की प्रक्रिया क्या थी? डाक बोला जाता था, जो सबसे ज्यादा डाक बोलता था उसको जो है ठेका मिल जाता था। अब जिसको मिल गया ठेका, डाक में लिया है, अब वो अपना पूंजी वसूलने के लिए और मुनाफा कमाने के लिए गांव-गांव में जो चाय और पान की दुकान थी उसमें पॉलिथीन वाला शराब रखना शुरू किया, माने परचुनिया उसको कहते हैं। और उसका नतीजा ये निकला कि औरतों का घर से निकलना बंद हो गया। तब औरतों ने हल्ला किया। हमको याद है 2000 मैंने थी में क्या नाम है सोलह के बाद, दो तीन साल के बाद जब ये प्रवृत्ति बढ़ने लगी, औरतों पर के लिए मुश्किल हो गया घर से निकलना, उन लोगों ने हल्ला किया। उस समय Nitish Kumar ने कहा कि हम साइकिल कहाँ से देंगे, पोशाक का जो पैसा देते हैं कहाँ से देंगे अगर इसको बंद कर देंगे तब। तो 2014 में ये अकेले चुनाव लड़े थे। 2015 में दो, दो असेंबली का जब इलेक्शन होने लगा उस समय उन्होंने लालू यादव के साथ समझौता करके चुनाव लड़े। उस समय जो है उस, उस चुनाव के दरमियान उन्होंने वादा वादा किया था कि साहब हम ये करेंगे, लेकिन दो हज़ार थी में क्या नाम है दो हज़ार क्या नाम है सोलह में इन्होंने सर इसको माने बंद किया।
सोलह में अचानक बंद।
तो अचानक बंद किया। बंद किया तो कैसे बंद किया? बिना सोचे समझे बंद किया। आपको हम स्मरण कराना चाहेंगे, जब बंदी के बारे में चर्चा हो रही थी उस समय प्रेस वालों ने पूछा, सीएम चेंबर में असेंबली का सेशन चल रहा था कि आप उस समय देसी शराब बंद करने की बात हो रही थी, प्रेस वालों ने पूछा कि आप अंग्रेजी शराब भी बंद कीजिएगा? इन्होंने कहा कि नहीं ना, अंग्रेजी कितने लोग पीने वाले हैं, अंग्रेजी क्यों बंद करेंगे? तो पहला जो नोटिफिकेशन निकला वो देसी शराब को बंद करने का निकला। उसके बाद अपोजिशन के लोगों ने टॉन्ट किया, व्यंग किया कि पूरा क्यों नहीं, तब उसके चार दिन या पांच दिन के बाद जो है अंग्रेजी शराब बंद हुआ। तो जिस ढंग से ये बंद किया गया उसी से ये साबित होता है कि बगैर सोचे विचारे जो है आपने बंद किया। आपने गांव-गांव में पहले शराब पहुंचाया, यानी आप ही ने दर्द दिया और उसके बाद बंदी के रूप में आप ही दवा दे रहे हैं।
जिम्मेदार भी सरकार थी ही, जिम्मेदार उसकी सरकार ही थी।
जी बिल्कुल, आज के दिन भी जो कुछ हो रहा है आप नहीं रोक सकते हैं। दुनिया में कहीं भी शराबबंदी लागू नहीं हुआ। अमेरिका जैसे देश में जहां माने पुलिस और प्रशासन इतना सख्त है, इतना माने प्रॉम्प्ट है, वहां जो है शराबबंदी लागू किया गया। माफिया शब्द वहीं से निकला जो दो नंबर का। तो यहाँ भी हालत यह है कि एक समानांतर अर्थव्यवस्था जो है बिहार में कायम हो गई है। बेरोजगारी इतनी है, गरीबी इतनी है, बाहर से जिन लोगों का काम छूट गया पेंडेमिक में, कोरोना के चलते, वो लोग गांव में आए हुए हैं, अपराध बढ़ रहा है और एक अच्छा खासा जो है कमाई का जरिया मिल गया है। दूसरे क्या, दूसरे, दूसरे क्या दिक्कत हो रही है कि जो पुलिस का काम है वो पुलिस का काम जो है दूसरे नंबर पर चला गया है।
नहीं, लेकिन आप, आप तो अनुभवी हैं।
प्राथमिकता हो गई है शराब को पकड़ो, प्राथमिकता जो है माने अपराधियों को पकड़ो, उनको सजा दिलाओ, नहीं इसको पकड़ो। ये नियम बनाया है, क्या नाम है, Nitish Kumar ने कि जिस थानेदार के अंतर्गत माने शराब पकड़ा जाएगा उसको दस बरस तक जो है थानेदारी नहीं मिलेगी। अब सब काम छोड़ करके सारे पुलिस वाले ही लगे हुए हैं। तो एक ये भी जो है अपराध की जो वृद्धि है उसके पीछे ये भी कारण है। तो Nitish Kumar जो है बिहार को सिर्फ जिद के चलते, जिद के चलते, ये कमजोर आदमी का जिद होता है। जब हम कोई काम करने जाते हैं, कदम बढ़ाते हैं और हमको लगता है कि नहीं साहब कदम जो है गलत दिशा में जा रहा है, तो जो मजबूत आदमी है वो कदम को पीछे हटता है और दूसरे दिशा में चलता है।
नहीं, लेकिन आप तो अनुभवी हैं। Nitish Kumar कहते हैं कि जो नई युवा पीढ़ी है उसे बचाने के लिए कदम उठाया गया। महिलाओं, महिलाएं देखिए कितनी अब खुश हैं, घरों में जब त्यौहार होता है या फिर शादियां होती हैं तो दस बजे से पहले ही बारात लग जाता है। तो ये तमाम चीज़ें बदलाव हुआ है, नई पीढ़ी को बचाना है।
ये, ये आप <laughs> Nitish Kumar क्या कहते हैं, ये सर्वे से निकल के आया है कि बिहार में नौजवानों के बीच में ड्रग जो है वो बहुत पॉपुलर हुआ है। लोग सुलेशन पी रहे हैं, लोग माने हमने कभी अखबारों में पढ़ा कि ये जो है वाइटनर लोग पी रहे हैं, ये स्थिति है। और हमने अभी आपको नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का रिपोर्ट बताया कि यहाँ ड्राई होने के बावजूद, शराबबंदी होने के बावजूद महाराष्ट्र से ज्यादा जो है शराब का खपत है। तो ये, ये जो कह रहे हैं वो बिल्कुल झूठी बात है। कहीं से ये, ये भाई युवा को, युवा पीढ़ी को तो आप ड्रग के रास्ते में ठेल रहे हैं।
तो लेकिन युवा पीढ़ी को बचाना है ना भाई, ये काफ़ी बुरी चीज़ है।
युवा पीढ़ी जो है आजकल ड्रग पी रहा है, पूरे गांव देहात में कहीं भी पता कर लीजिए। ये सर्वे का रिपोर्ट है कि ड्रग का प्रचलन जो है बिहार के नौजवानों में काफी तेजी से फैल रहा है। एक तो बेरोजगारी है, भविष्य के बारे में अनिश्चितता, अंधकार दिखाई दे रहा है, तो फ्रस्ट्रेशन में नौजवान जो है शराब नहीं मिल रहा है तो ड्रग ले रहा है, ये स्थिति पैदा हो गई है। Nitish Kumar जो ये कह रहे हैं उसका कोई प्रभाव जो है जमीन पर नहीं दिखाई दे रहा है।
shivanand tiwary के हिसाब से क्या कहना चाहेंगे, तो क्या शराबबंदी कानून को खत्म कर देना चाहिए?
हम ये कह रहे हैं, हमारे समय में क्यों नहीं इस तरह की स्थिति थी, शराब का कंजप्शन बहुत कम था। आप जो है सब लोगों को, जो विशेषज्ञ लोग हैं उनको बैठाइए, सारे पॉलिटिकल पार्टी के लोगों को भी बैठाइए और उसके उसमें ये चर्चा कीजिए और उससे जो निष्कर्ष निकलता है उसके आधार पर जो संशोधन करने की जरूरत है आप निकालिए। जो गरीब लोग हैं वो जहरीली शराब पी के मिल रहे हैं और ये जो साढ़े तीन लाख लोग जेल में हैं जिसके बारे में Nitish Kumar खुद कह रहे हैं, उसका भी सोशल प्रोफाइल, सामाजिक पृष्ठभूमि आप निकाल करके देखिएगा, सब गरीब लोग हैं, सब दलित समाज के, अति पिछड़ा समाज के, पिछड़ा समाज के, अधिकांश लोग नब्बे परसेंट से ज्यादा वही लोग हैं। कई घरों के माने जो कमाने वाले मुखिया थे वो गिरफ्तार होकर के जेल में बंद हैं और उनके यहाँ भुखमरी की समस्या है। ये मर भी रहे हैं ज्यादातर वही लोग और जेल भी जा रहे हैं ज्यादातर वही लोग। कोई व्हाइट कलर आदमी, कोई मध्यम वर्ग का आदमी कहाँ पकड़ा के जेल गया है? वो लोग क्या शराब नहीं पी रहे हैं? ये तो जो पकड़ा रहे हैं ये कुरियर हैं, शराब पहुंचाने वाले अधिकांश लोग हैं, इसमें बच्चे भी शामिल हैं, महिलाएं भी शामिल हैं। इसलिए Nitish Kumar की यह नीति जो है गरीब, दलित, पिछड़ा विरोधी नीति है, इसके बारे में निश्चित रूप से उनको पुनर्विचार करना चाहिए।
देखिए, एक तरफ जहां बीजेपी कह रही है पुनर्विचार करने के लिए, समीक्षा करने के लिए, वहीं RJD की ओर से वरिष्ठ नेता हैं राष्ट्रीय उपाध्यक्ष shivanand tiwary, उन्होंने तमाम बातों को पुर्जा पुर्जा खोल कर यह बताया है कि शुरुआत कैसे हुई, कैसे मामला बिगड़ता गया और कैसे महज चार पाँच दिनों में जो फैसला लिया गया Nitish Kumar की ओर से पूर्ण शराबबंदी का, उससे आज कितना नुकसान हो रहा है। युवाओं की तो छोड़िए, महिलाएं भी कितनी जेल जा रही हैं और ज़्यादातर गरीब तबके के जो लोग हैं इसके शिकार होते जा रहे हैं। इन तमाम बातों को काफ़ी विस्तार से shivanand tiwary ने समझाया है। उम्मीद है आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।